हेलो फ्रेंद्स, मैं विज्या दोस्तों, आज हम आपसे बात करेंगे इस ब्यूटिफल यलो रेन लिली के बारे में इसे यलो फैरी लिली भी बोलते हैं इसका बोटानिकल नेम जिफिरेंथा सिट्रीना है ये एक रेन लिली की ही वेराइटी है ये जून के महिने में जब बारिश शुरू होने लगती है उस समय ये खिलने लगते है जहां और रेन लिली थोड़े जुके हुए से रहते है वहाँ ये फ्लावर बिलकुल स्ट्रेट उपर की तरह खिलते हुए दिखते है ऐसा लगता है मानो रेन का ये वेलकम कर रहे हूँ ये नेटिव प्लांट है साउथ इस्टन अमेरिका, साउथ अमेरिका और सांट्रल अमेरिका का इन फ्लावर्स की जो चौड़ाई है ये एक देड़ इंच लंबी होती है और लेमन येलो पलर में ही आते हैं ये उकते हैं एक वीड की तरह ये कैसे वीड की तरह उकते हैं इसके बारे में हम आगे आपको बताते हैं इनकोस फ्रेंड्स मैंने दो साल पहले एक ऐसे ही खाली ग्राउंड में उकते देखा था जहां पेड़ पौधों का थोड़ा सा कचड़ा पड़ा था वरसात के सीजन में ये बहुत खिले थे वहाँ पर मैंने बड़ी हिम्मत करके वहाँ गई और इसको मैंने खोदना शुरू करा जब खोदा तो पता लगा इसमें तो नीचे बल्व है उस सीजन मैं उसको वहाँ से एक बल्व ले आई और मैंने लगा दिया तब उसमें से केवल एक flower निकला और सूख गया फिर मैं उसको भूल गई गमला भी मेरा ऐसे ही पड़ा रहा जब next season हुआ फिर से जब आसाथ आई तो मैंने उस गमले में बहुत धे सारे ऐसे ही flowers खिले देखे तब मेरा ध्यान इस पर विशेश रूप से गया हमने इसकी उस समय पूरी growth बड़े ही ध्यान से watch करी तो पाया ये बहुत ही असानी से उगने वाला bulb का bulb है रेन लेली भी वैसे बहुत असानी से उगती है लेकिन ये वाली variety तो बहुत ही असानी से होती है friends आगे फिर बताते हैं आपको कि इसकी care कैसे करी हमने friends इसको जो था मैंने बिकुछ साधरन मिटी में ऐसी ही डाले रखा ये grow होता रहा कभी इसको मैंने ऐसी बाहर जहां ऐसी जगे डाल दिया जहां कभी धूप लगी की नहीं बात ने पता चला कि ये इंडोर भी grow हो सकता है लेकिन इंडोर का मतलब है कि जहां ऐसी जगे रखें जहां कि कम से कम दो घंटे की थोड़ी बहुत धूप तो जरूर आए इस flower की सबसे खास बात ये है कि कड़ी धूप में भी इसका color बिलकुल fade नहीं पड़ता है इसके सुन्दा color देख करके अब मैं थोड़ी बहुत इसकी केर करने भी लग गई हूँ इसके bright color के कारण pollinator जैसे की butterfly, bees इसके आसपस मड़ाते रहते हैं इसकी जो leaves दिख रही है ये पतली पतली विकल घास की तरह होती है इस plant में कोई भी pest attack नहीं करते हैं सारे साल इसकी घास की तरह ऐसे ही पत्तियां इसमें लगी रही इसलिए शायद मेरा और ध्यान नहीं गया इसका तो इसके केर से तो बिलकुल निशन्थ रहिए इसका propagation जो है वो bulb से भी होता है और seed से भी जब flower सूप जाता है तो तुरन्थ ही दूसरे तीसरे दिन ही flower के base में ये seed pot बन जाता है इस seed pot में तीन chambers होते हैं ये देखिए तीन दो तीन दिन बाद ये हफते में ये भी सूपने लगता है सूप करके बूरा पढ़ करके ये उपर से food जाता है तब इसके अंदर जो है काले काले से काफी सारे seeds रहते हैं ये seeds कहीं भी गिर जाते हैं वहीं जम जाते हैं इसकी bulb भी हम आपको खोद करके नीचे से दिखाते हैं और जो seeds गिर जाते हैं ये एक दो महीने के अंदर ही फिर से बड़े होकर flower देने लगते हैं ये देखिए इसकी बल्व है हमने हाथ से निकाला तो थोड़ी से डामेज हो गई है इसमें जेदे की छोटे से ये भी कली निकली है ये सब ग्रो हो जाएंगे ये देखिए कितनी छोटे छोटे से बल्व हैं इन सब में सेप्टेंबर तब फ्लावर्स आ जाएंगे इसमें ये इतने ज़्यादा मात्रा में निकल आते हैं शायद इसलिए इसको वीड बोल दिया गया है ब्यूटिफल वीड ये ये बहुत खुबसूरत लगते हैं अगर आपको कहीं मिलता है तो इसको जरूर लगाईए ये देखिए हम आपको खोल करके इसको डैमेज करके सीड दिखाते हैं ये समय कच्ची है इसमें सफेज सफेज से सीड निकल रहे हैं बार में ये ही पक जाते हैं मुझे उमीद है कि आपको मेरा इनफॉर्मेशन पसंद आई होगी मैं इनको वापस लगा देती हूँ ये फिर से अच्छे से लग जाएंगे और फ्लावरिंग देंगे अगर मेरी इनफॉर्मेशन पसंद आई हो तो लाइक का बटन जरूर दबाईएगा और अच्छे से इनफॉर्मेशन पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा अपना ध्यान रखिएगा और अधिक से अधिक पेड लगाएए धन्याँ